हम बनाएंगे बाजू डीजाइन और इसकी चोड़ाई है साडh 7 और एक सेंटीमिटर हम इस तरह की टिक करके फिर इस तरह से हम राउंट सेफ करेंगे और इसकी लेंत हमने रकी है साडh 5 इस तरह से उपर की साड़ से हम इस तरह से round save करेंगे और आप केंची से इसको cut कर लेंगे हमने ये केंची से cut कर लिया है और आमारा बाजू का save कुछ इस तरह से बनेगा और इस तरह की हमने ये पटी लिया है 1.5 cm की तो cut कर लेंगे इसको हम और बाजू की जो round save किया था उस साइट से हम ये पाइपिंग बनाएंगे इस तरह से हमें ये पाइपिंग बना लेनी है इसकी बहुत ही फिनिशिंग के साथ बनानी है फ्रेंड्स ताकि हमारे ब्लाउज की डिजाइन फिनिशिंग के साथ बने तो हमने इस तरह से ये पट्टि को लगा ली है और ये देखिए हमने इस तरह की बाजू को इस तरह से रखे फिर हमें ये लगानी है ताकि हैं उन्फोल्ड ना हो हमारी बाजू तो हम इसके भी यह पट्टी लगा लेंगे तो हमने दोनों सार से लगा ली है और इस तरह से हम पाइपिंग बनाएंगे अच्छे से हमें पकड़ के फिर यह पाइपिंग को बना लेनी है प्रेंट्स वीडियो पसंद आए तो प्लीस लाइक कर दीजिए तो हमने यह बाजू की पाइपिंग बना ली है अब हम यह चार सेंटीमीटर की यह पट्टी लेंगे दोनों सार से चार-चार सेंटीमीटर की होगी तो हमने इस तरह से डबल करके फिर इस तरह से हमें यह डिजाइन बनाएंगे तो हमारा यह सेब कुछ इस तरह से होगा तो इस तरह की हमने दोनों कलर की पट्टियां बनाई है और नीचे से शिलाइ करी है ताकि हमारी पट्टि खुलेना हम इस तरह से इसको सेट करेंगे और बीच में शिलाइ लगा देंगे ताकि उपर नीचे ना हो फिर यह हम डिजाइन बनाने के बाद में यह सिलाइ खोल देंगे तो यह जो सामने वाली है हम तीन इस तरह से लगाएंगे और तीन ही हम इस तरह से लगाएंगे सामने की साइड से देखे इस तरह से रखके पिर इस तरह से सिलाइ कर लेनी है में तो इस तरह से सेट करके फिर हम इस तरह से यह जो सामने की पटियां हैं इस तरह से हम लगा लेंगे हमने दोनों को सेट कर लिया अब हम इस तरह से दोनों को बराबर में करके सिलाए लगाएंगे तो हमने शिलाई लगा लिए है और इस तरह का कुछ सेप बनेगा और यह जो हमने बीच में शिलाई लगाए थी वो हम खोल रहे हैं तो हमने यह खोल ली है अब हम इस तरह से अच्छे से इसको बाजू को रखे फिर इस तरह से हम सेट करेंगी और हम सिलाई कर लेंगे इस पर तो हमने सिलाई कर लिए और अब इस साइट की भी सिलाई कर लेंगे तो दोनों साइट की सिलाई कर लिए और एक बटन बनाएंगे हम इस तरह से तो हमने इस बटन को इधर लगा देना है बीच में सुई से तो हमने बटन लगा दिया है और प्रेंट्स हमारी डिजाइन इस तरह की बनेगी तो बहुत ही ब्यूटिफर लगेगी आप भी अपने ब्लाउज में बाजू डीजाइन जरूर बनाएगे बाबाई ठीक के